साथियों, आज सावन का पहला सोंबार है, इस पवित्र दिवस पर एक महत्वपूर्ण सत्र का प्रारंब हो रहा है और सावन के इस पहले सोंबार को, मैं देश वासियों को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ आज संसत का मंसुन सत्र का भी आरंब हो रहा है देश बहुत बारिकी से देख रहा है, कि संसत का यह सत्र सकारात्मक हो, सुजनात्मक हो और देश वासियों के सपनों को सिद्ध करने के लिए एक मजबूत नीव रखने वाला हो साथियों भारत के लोकतंत्र की जो गवरव यात्रा है उसमें ये एक महत्मपूर्ण पड़ाव के रुप में मैं देख रहा हूँ व्यक्तिगत रुप से मुझे भी हमारे सभी साथियों को भी ये अत्यंत गर्व का विशह है कि करिब साथ साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आएं और तीसरी पारी का पहला बजेट रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोकतंत्र की गवरव यात्रा की अत्यंत गर्वा पूर्ण घटना के रुप में देश इसे देख रहा है ये बजेट सत्रह है मैं देश वास्यों को जो गारंटी देता रहा हूँ क्रमा शहरुप से उन गारंटीों को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अम्रित काल का एक महत्वपूं बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के काईरे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट 2047 जब आजादी के सो साल होंगे तब बिशिद भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव को बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनामी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश है गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ एट परसेंट ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोथ कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्मंस एक प्रकार से अपर्चुनिटीची की पीक पर है ये अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी सांसदों से किसी भी दल के क्यों न हो मैं आज आगरह पुर्व कहना चाहता हूँ कि हम गत जनवरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसे ने राह दिखाने का प्रयास किया किसे ने गुरुमरा करने का प्रयास किया लेकिन अब वो बहुर समाप्त हुआ बेश वाच्चियों न अपना नेने दे दिया अब चुने हुए सभी सांसदों का कर्टक पर है सभी राजनितिक दालों की विशेज जिम्बेवारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी अब आने वाले पांच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राज़ितिक दलों से भी कहूंगा कि आईए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उपयोग करें जन्वरी 29 जब चुनाओं का वर्ष होगा आप उसके बाद जाईए मैदान में सदन के अभी उपयोग करना है कर लीजिए वो छे महिने जो खेल खेलने खेल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के हुआ देश के महिनाए उनके सामर्थ के लिए उनको एमपावर करने के लिए जन भागी दारी का एक जन अंदोल उन खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकट लगाए मुझे आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई साउंसद पांच साल के लिए आए कुछ साउंसदों को दस साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से साउंसद ऐसे थे जिन को अपने खेत्र की बात करने का आउसर नहीं मिला अपने विचारों से साउंसद को समर्द्य करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के संसत के महत्वपुर्ण समय को एक प्रकार से अपनी राजनीती विफलताओं को धागने के लिए दुर्प्योग किया हूँ मैं सभी दलों से आगरह पुर्वक कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए हैं ऐसे बहुत बड़ी संख्या में हमारे मानने साउसद है और सभी दल में हैं उनको आउसर दीजिए चर्चमों के विचारों को प्रगट करने का मोका दीजिए जादा से जादा लोगों क आगे आने का आउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसब गठन होने के बाद जो पहला संत्र था 140 करोड देश्वाचियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देश्वाचियों ने उसकी आवाज को कुछलने का अलोगतरिक प्रयास हुआ जाई घंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गळा गोंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोगतांतरिक परमपरों में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्षयकाप तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आधिरपुर्वक केहना चाहता हूँ देश वाचियों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है दल के लिए नहीं भेजा है यह सदन दल के लिए नहीं यह सदन देश के लिए है यह सदन समसदों तक की सीमा तक नहीं है 140 करोड देश वास्यों की एक विराट सीमात करके ये लिए है मुझे आभी स्वास करता हूँ कि हमारे सभी मानिय सांसद पूरी तयारी के साथ चर्चा को समर्द्ध करेंगे कितने ही विरुद्ध विचार होंगे विरुद्ध विचार बुरे नहीं होते हैं नकारात्पक विचार बुरे होते हैं जहां सोचने की सिमाई समाप्त हो जाती है देश को नकारात्पक तागी जरूत नहीं है देश को एक विचार धारा प्रगति की विचार धारा विकास की विचार धारा देश को नई उचाईयों पर ले जाने वाली विचारदारा से हमें आगे बढ़ाना होगा मैं पूरा यह आशा करता हूँ कि हम लोग तंद्र के इस मंदिर का भारत के इस सामानिय मानवी के आशा आकांख्षाओं को पूर्ण करने के लिए सकारात पर गूर्प से उप्योग करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद साथियों a very strong